Hello everyone, this is PURU Janothriya. आप देख रहे हैं बेसिक ज्ञान। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 6 NCERT science का चैप्टर 1, जिसका नाम है food where does it come from. Okay, छोटा सा चैप्टर है, बहुत बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन दे रखी है चैप्टर में, तो अपन उसके बारे में डिस्क्राइब करेंगे कि क्या क्या जो है इन्फॉर्मेशन जो दे रखी है वो इम्पोर्टेंट है, कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन जो है अपने को याद रखनी है और कौन सा जो है नॉर्मल है। ओके, तो अपन चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर का नाम, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि चैप्टर का नाम जो है, चैप्टर का नाम है food where does it come from. Okay, ये कहाँ से आता है, भोजन जो है वो कहाँ से आता है। तो अपन स्टार्ट करते हैं चैप्टर। ओके, तो what did you eat at home today, आज आपने घर पे क्या खाया। Find out what your friend ate today, पता कीजिए कि आपके दोस्तों ने आज क्या खाया। Did you eat the same kind of food yesterday and today, क्या आपने कल जो खाया वो ही आज खाया। We all eat different kind of food at different times, हम अलग अलग ओकेजन्स पे या अलग अलग टाइम पे जो अलग अलग तरह का फूड खाते हैं। इज़ नॉट इट, क्या ये सही नहीं है। फूड वैरायटी, तो ये जो है एक टेबल दे रखी है, तो उसमें टेबल में लिखना है कि आ, किस स्टूडेंट्स ने जो है या फिर किस आपके दोस्त ने क्या क्या खाया, उसकी लिस्ट बनानी है। उसी के बारे में दे रखा है, ask your friend in the school about the item they would be eaten eating during a day. See if you can also get this information from friends staying in different state of India. List all the items in your notebook as given in table 1.1 for as many friends as possible. तो ये वही बता रहा है कि आपको अपने दोस्तों से पूछना है, मतलब ये सिक्स क्लास के बच्चों के लिए है, तो अपने दोस्तों से पूछिए कि आप उन्होंने आज क्या खाया। अगर आपके दोस्त अगर अलग-अलग स्टेट में हैं, जैसे कि आपके कजन्स वगैरह, तो आप उनसे भी फ़ोन करके पूछिए कि आपने क्या क्या खाया आज क्या, तो वो अपने जो है टेबल में नोट डाउन करना, उसके बारे में दे रखा। बाकी का है ऐसे कोई खास इन्फॉर्मेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है। ओके, ये डिफरेंट फूड आइटम्स हैं ये, ठीक है। ये इडली सांभर और चटनी, डिफरेंट फूड आइटम्स। ये फिश हो गई, ये आई थिंक दाल है या फिर कोई सब्ज़ी वगैरह जो भी है ना। अपन नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है there seems to be so much variety in the food that we eat. बहुत सारी वैरायटीज़ हैं जो हम भोजन खाते हैं। कोई चावल खाता है, कोई दाल रोटी खाता है, सब्ज़ी एक्सेट्रा, जो भी बहुत सारे। नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो अलग तरह का भोजन, साउथ में जाओगे तो अलग तरह का। ये इंडिया की वैरायटीज़ है। अलग अलग फॉरेन कंट्रीज़ में जाओगे तो उसका तो अलग अलग रहता है, लेकिन अगर आप जैसे कि साउथ में जा रहे हो तो उस तरह का इडली वगैरह ये सब जो है वहाँ का भोजन मिलेगा। इडली सांभर जो वहीं का फेमस है साउथ का। नॉर्थ ईस्ट के अलग डिश है, नॉर्थ के अलग डिशेज़ हैं। तो इस तरीके से जो है अलग अलग वैरायटी जो है फूड की मिलती हैं।
What are these food items made of, ये फूड आइटम्स जो है वो किस किस चीज़ के बने होते हैं इसके बारे में अपन देखते हैं। Think about raw rice cooked at home, आपने जो घर पे चावल बनाए उसके बारे में सोचिए। Okay, we take raw rice and boil it in water. हम मतलब जो है रॉ राइस लेते हैं, रॉ राइस मतलब जो कच्चे चावल लेते हैं जो मार्केट से आते हैं वो वाले चावल लिए अपन को गर्म पानी में उसे बॉयल करते हैं, ठीक है। जस्ट टू मटेरियल और ingredient are needed to prepare a dish of boiled rice. मतलब दो चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है, एक तो वाटर हो गया और एक जो है रॉ राइस हो गया। तो इसके लिए दो इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है, ओके, बॉइल्ड राइस के लिए। On the other hand some food items are made with many ingredients. To prepare vegetable curry we need different kind of vegetable, salt, spices, oil and so on. और अगर दूसरी तरफ हम बात करें तो some food items are made with many ingredient, तो बहुत सारे फूड जो होते हैं वो बहुत सारे इंग्रेडिएंट से मिलकर बने होते हैं। जैसे अगर कोई सब्जी की बात करें अपन, ठीक है, वेजिटेबल करी की बात करें, we need different kind of vegetable, बहुत सारी हमें अलग अलग तरह की सब्जी चाहिए। आलू गोभी की सब्जी चाहिए बनानी है हमें तो आलू गोभी की सब्जी चाहिए, मतलब सॉरी आलू भी चाहिए हमें, गोभी भी चाहिए, बैंगन, गाजर, मटर, जो भी हमें जिस चीज़ की सब्जी हमें बनानी है वो हमें रॉ मटेरियल के रूप में भी चाहिए। उसके अलावा हमें सॉल्ट भी चाहिए, मिर्ची भी चाहिए, ऑयल भी चाहिए, एक्सेट्रा और भी अदर चीज़ें जो है वो भी चाहिए, मसाले वगैरह, ठीक है। तो इस तरीके से जो है बॉयल्ड राइस और अदर जो है दूसरा हमने जो खाना बनाया उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत सारे इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अपन नेक्स्ट देखते हैं। Activity two, choose some of the item you listed in table. Try to find out what ingredient are used to prepare these by discussing with your friends and elders at home. List them in table 1.2. Some example are given here. Add some more item to this list. ये बता रहा है कि आपने जो जो चीज़ आपने देखी है, जैसे कि आपने दाल चावल देखे तो दाल अलग चावल अलग, तो चावल के लिए बॉइल्ड राइस हो गई। बॉइल्ड राइस में क्या है, वाटर एंड राइस इंग्रेडिएंट हो गए। अगर दाल की बात की जाए तो दाल हो गई, उसके बाद स्पाइसेस हो गए, ऑयल हो गए, मसाले वगैरह हो गए, ये भी एक्सेट्रा और भी सारी चीज़ें। अगर जैसे कि आपने देखा फूड आइटम्स देखा है ना, फूड आइटम्स, तो फूड आइटम्स में क्या ये देखा रोटी या चपाती, तो रोटी चपाती किससे बनी हुई है, आटा प्लस वाटर, ओके। आप रोटी बनाने के लिए क्या करोगे, आप आटा लोगे, पिसा हुआ आटा लोगे, मतलब पिसा हुआ गेहूँ आटा लोगे जिसे आटा बोलते हैं, उसको क्या है उसमें वाटर मिलाएंगे और उसे अच्छे से गूंथ लेंगे और रोटी बना लेंगे तवे पे, ठीक है। तो रोटी या चपाती बन गई। दाल के लिए क्या करेंगे, पल्सेस दाल चाहिए, वाटर चाहिए, सॉल्ट चाहिए, ऑयल चाहिए, घी, ऑयल या घी जो भी आप चाहो, स्पाइसेस और जो भी एक्सवाई ये सारी चीज़ें आपको चाहिए। तो फूड हो गया, ये इनके इंग्रेडिएंट हो गए। तो आपको इस प्रकार से लिस्ट बनाने के लिए बोल रहा है, कोई ख़ास नहीं। अपन नेक्स्ट देखते हैं, what do we find, do we find some ingredient common for different food items, discuss in class. ये बता रहा है कि क्या हमें कॉमन जो है इंग्रेडिएंट भी मिले जो बहुत सारी फूड में यूज़ हो रहे हैं। तो भाई जाहिर सी बात है वाटर हो गया भी कॉमन है, सॉल्ट हो गए, स्पाइसेस हो गए, ऑयल वगैरह, काफ़ी सारे खाने में ये जो है वो कॉमन होते हैं इंग्रेडिएंट हो गए। So where do these ingredient comes from, तो ये इंग्रेडिएंट आते कहाँ से हैं उसके बारे में। तो food materials and sources, it may be easily for us to guess the source of some of the ingredient that we listed in table 1.2। Fruits and vegetables, fruits and vegetables for instance, where do they come from? Plant of course. तो जाहिर सी बात है कि अपने 1.2 में जो टेबल में देखी उसमें काफ़ी इंग्रेडिएंट का पता चल गया था, तो वो आते कहाँ से। अब जाहिर सी बात है फ्रूट और वेजिटेबल है तो जाहिर सी बात है प्लांट्स ही आएंगे। ओके, फ्रूट और वेजिटेबल्स नो डाउट प्लांट्स ही आते हैं। What are the source of rice और वीट, तो चावल का या फिर गेहूं का सोर्स का है तो इसका भी ऑब्वियसली प्लांट ही है। You may have seen paddy और wheat field with rows and rows of plants which give us these grain. तो आप क्या है कि जैसे कि आप गेहूं के उसमें खेत में गए तो वो क्या है कि लाइन में जो है खेत मतलब पौधे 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 पौधे, ये लाइन में, ये अलग लाइन में पौधे पौधे पौधे, ये लाइन में अलग पौधे पौधे, इस तरीके से ये जो है लगे रहते हैं लाइन से, है ना, जिनसे हमें गेहूँ प्राप्त होता है। तो आप जैसे वहाँ जाओ तो रोज़ में मिलेंगे, रोज़ में, रोज़, अरे मतलब इसका प्रोनाउंसिएशन मेरे से नहीं हो पा रहा है, इसे पंक्ति में मिलेंगे, मतलब एक लाइन में, प्रॉपर लाइन में, ओके। तो उसमें मिलेंगे जिससे हमें जो है अपने खाने को अनाज प्राप्त होगा, ठीक है। And then there are food items like milk, egg, meat which comes from animals. तो ये जो हमें दूध मिलता है, अंडे मिलते हैं, मीट मिलती है, ये हमें एनिमल से प्राप्त होती है, ओके। तो हमें सोर्स का पता चल गया, जैसे कि अगर हमें फ्रूट्स प्राप्त हो रहे हैं, वेजिटेबल्स प्राप्त हो रही हैं, गेहूं, चावल, अनाज वगैरह जो भी हमें प्राप्त हो रहा है वो सब प्लांट से प्राप्त हो रहा है। लेकिन अगर हमें दूध मिल रहा है, हमें एग्स मिल रहे हैं, हमें मीट मिल रही है, तो ये हमें जो एनिमल से प्राप्त हो रही है, ठीक है। तो ये इनके सोर्स है, ठीक है। तो ये प्लांट सोर्सेस में दिखा रखा है फ्रूट्स वगैरह ये सब जो भी है, केला, मैंगो, पाइनएप्पल, एप्पल, ओके। था तो अभी अपन कहाँ थे कि प्लांट रिसोर्सेज के बारे में अपन ने पता कर लिया था कि प्लांट सोर्सेज के बारे में। एनिमल सोर्स में मिल्क हो गया, एग हो गया, ये मुर्गी है या इससे अंडे आए, ओके। एक्टिविटी 3 के बारे में इन्होंने let us take the food item listed earlier and try to find out where they come from, okay. The ingredient at their source, some example are shown in table 1.3. Fill in the blank in table 1.3 and add more example to the to this list. ये स्टूडेंट की एक्टिविटी के लिए है, इतना कोई वो नहीं है। ये वीट जो है, वीट की क्रॉप है ये, तो ये क्या है कि एक रो में है, पर्टिकुलर रो में है ना, लाइन में एक।
तो सोर्स ऑफ फूड ग्रेन्स के ये पैडी फील्ड हो गई, ठीक है, और ये हो गया वीट ग्रेन ट्रांसपोर्टेड। ये क्या है कि जो गेहूं का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है बैलगाड़ी पे जो है ये किसान है ये लेके जा रहा है अपने उसको, ठीक है। ये टेबल देख लेते हैं थ्री। टेबल थ्री में क्या है, इडली की फूड आइटम के बारे में बता रहा है, जैसे कि इडली फूड आइटम। तो इसके इंग्रेडिएंट क्या होता है, इंग्रेडिएंट होता है इसका राइस होता है, इसकी उड़द की दाल होती है इंग्रेडिएंट में, सॉल्ट होता है और एक वाटर होता है इडली के लिए। सोर्सेस क्या है, प्लांट है। इडली जो है फुली श्योर जो है इडली का वो है प्लांट। इसके लिए इंग्रेडिएंट जिनकी ज़रूरत होती है वो होती है राइस, उड़द की दाल, salt and water. Okay, chicken curry के लिए बात करें तो चिकन करी के लिए चिकन चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, ऑयल या घी चाहिए, वाटर चाहिए। तो चिकन जो है वो एनिमल सोर्स है भाई, मुर्गी को काट के तो चिकन बनाया जाता है, मतलब रॉ चिकन जो प्राप्त किया जाता है, है ना। तो ये एनिमल से। स्पाइसेस जो मसाले वगैरह हो गए, ऑयल, घी, वाटर, ये जो है प्लांट एंड एनिमल्स अलग अलग से, ठीक है। और अभी अपन ये नेक्स्ट देखते हैं, ये है खीर। खीर में देखें तो क्या चाहिए, खीर में मिल्क होता है, राइस होती है, शुगर होती है। मिल्क जो आता है एनिमल से आता है, राइस जो होता है प्लांट, और शुगर जो है वो ऑब्वियसली प्लांट से आता है। जो गन्ने की खेती होती है उसकी क्या है प्रोसेसिंग करके जो है चीनी बनाई जाती है, शुगर बनाई जाती है। ओके, अपन नेक्स्ट देखते हैं, what do we conclude from activity three. Plant are sources of food ingredient like greens, cereals, vegetables and fruits. Animals provide us with milk, meat products and eggs. तो ये बता रहा है कि अपन टेबल के थ्रू क्या अपने गेन किया। तो हमने पाया कि प्लांट सोर्स जो है उनके इंग्रेडिएंट जैसे ग्रेन हुए, सीरियल्स हुए, दाल हुए, वेजिटेबल्स हुए and fruits, they comes from plants, and animal provide us with milk, meat and eggs. Okay, cows, goats, buffaloes are some common animals which give us milk. Cow, goat, buffaloes, तो गाय हुई, बकरी हुई, भैंस हुई, ये जो हमें मिल्क प्रोवाइड करती हैं। Milk and milk products like butter, cream, cheese and curd are used all over the world. तो मिल्क एंड मिल्क के जो प्रोडक्ट हैं, मिल्क के प्रोडक्ट कौन कौन से हुए, बटर हुआ, क्रीम हुआ, चीज़ हुआ, कर्ड हुआ, ये क्या है पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में जो है यूज़ होते हैं। Can you name some other animal which give us milk? तो क्या आप और भी नाम के बारे में बता सकते हो जो कि अपन को दूध से प्राप्त होते हैं? तो ऑब्वियसली है घी जो है वो भी हमें दही से प्राप्त होता है, दही को जो है प्रोसेस करके जो है घी निकाला जाता है। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि हमें मिल्क से प्राप्त होते हैं, ठीक है। प्लांट पार्ट्स एंड एनिमल्स की बात की जाए, plant parts and animal products as food, तो पादप के जो भाग और एनिमल प्रोडक्ट जो हैं वो फूड के रूप में यूज़ होते हैं, वो कौन कौन से क्या कैसे हैं। Plant are one source of our food, plant जो एक सोर्स है हमारे फूड का, which parts of a plant, जो कि प्लांट्स का पार्ट होता है, क्योंकि फ्रूट्स हो सकता हो सकता है हम फ्रूट्स खाते हैं, लीव्स खाते हैं, हम जड़्स मतलब रूट्स खाते हैं, तो ये क्या है कि काफ़ी सारे अलग अलग जो चीज़ हम प्लांट्स की खाते हैं वो उसके पार्ट्स हैं, ठीक है। We eat many leafy vegetables, हम काफ़ी सारी पत्तेदार सब्जियाँ खाते हैं, ठीक है। We eat fruits of some plants, हम कुछ पादपों के फ्रूट्स खाते हैं। समटाइम्स रूट्स, हम कुछ पादपों की जड़ें खाते हैं। समटाइम्स स्टेम्स, कई पादपों के तने को खाते हैं। इवन फ्लावर्स, इवन फूलों को भी खाते हैं। Have you ever eaten pumpkin, have you eaten pumpkin flowers dipped in rice paste and fried. तो क्या आपने कभी पंपकिन के जो फ्लावर होते हैं, कद्दू के जो फ्लावर होते हैं, वो आपने राइस के पेस्ट में डिप करके उनको फ्राइड करके खाया है? ट्राइड को मतलब ये करके देखिए, टेस्टी लगता है एकदम, है ना। अपन फ्लावर प्लांट, फ्लावर के जो पार्ट्स हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्लावर के पार्ट्स हैं ये जो हो गया, ये सॉरी प्लांट्स के पार्ट, तो प्लांट्स के पार्ट में ये हो गया फ्लावर, ठीक है, ये हो गया फ्रूट, ये हो गया स्टेम, ठीक है, ये स्टेम हो गई, ये हो गई लीफ हो गई, ठीक है, ये जो हो गई बड हो गई, ये नोड पे जो निकलती है ना पत्ती टाइप की स्ट्रक्चर नोड पर, ये नोड पर जो निकलती है पत्ती टाइप की स्ट्रक्चर बड बोला जाता है। नोड जहाँ से शाखा निकलती है, पत्ती निकलती है, शाखा निकलती है जहाँ से, उसे नोड बोला जाता है, ठीक है। तो दो शाखाएँ मतलब दो जगह, जैसे कि एक तो ये हो गई, एक हो गई ये, तो इन दोनों के बीच की जो जगह हो गई इसे बोला जाएगा इंटरनोड, ठीक है। जहाँ से शाखा निकल रही है वो नोड हो गया। दो शाखाओं के बीच की जो जगह हो गई, या फिर दो नोड के बीच की जगह, जहाँ से शाखा निकलती है उसे नोड बोला जाता है। तो दो नोड के बीच की जो जगह हो गई उसे इंटरनोड बोला जाता है। तो जो भाग हमें दिखाई देता है, प्लांट का जो भाग हमें दिखाई देता है उसे शूट सिस्टम बोला जाता है, ठीक है। प्लांट का जो भाग हमें दिखाई दे रहा है उसे शूट सिस्टम बोला जाएगा। जैसे कि हमें लीव्स दिखाई देंगे, हमें फ्लावर्स दिखाई देते हैं, हमें स्टेम दिखाई देते हैं, हमें फ्रूट दिखाई देते हैं, हमें फ्लावर दिखाई देते हैं, और हमें नोड, इंटरनोड ये सारे सब दिखाई देते हैं। तो ये जो दिखाई देते हैं वो हम शूट सिस्टम के अंतर्गत आते हैं। जो चीज़ हमें नहीं दिखाई देती, जैसे कि प्राइमरी रूट हुई, सेकेंडरी रूट हुई, है ना, ये सब जो है वो हमें दिखाई नहीं देती, तो ये रूट सिस्टम के अंतर्गत आती हैं। ये क्या ज़मीन के अंदर रहती हैं, ये ज़मीन के अंदर रहती हैं, ये रूट सिस्टम के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं। Some plants have two or more edible parts. बहुत सारे प्लांट्स ऐसे होते हैं जो एक से ज़्यादा ईडिबल पार्ट्स जो है उनके, एक से ज़्यादा पार्ट जो है उनके ईडिबल हैं, खाने योग्य हैं, ठीक है। ऐसे कई सारे प्लांट्स होते हैं। Seeds of mustard plant give us oil, मतलब सरसों के बीज जो होता है वो हमें ऑयल देता है। And the leaves are used as a vegetable vegetable, और इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो वेजिटेबल के रूप में जो है यूज्ड होती हैं। तो सरसों की जो बीज होता है, सभी जानते हैं, जो मस्टर्ड का बीज होता है, जो सीड होता है, उससे ऑयल निकाला जाता है। मस्टर्ड ऑयल जो होता है हम खाने के लिए यूज करते हैं उसे, और उसकी जो लीव्स होती हैं वो हम वेजिटेबल के रूप में यूज करते हैं। Can you think of the different part of a banana plant and plant that are used as food. क्या आप सोच सकते हैं कि different part of a banana, मतलब केले के पेड़ की डिफरेंट पार्ट जो फूड के रूप में यूज्ड होते हैं। भाई बनाना तो होता ही है, और भी जो पार्ट्स हैं फूड के रूप में यूज्ड होते हैं। Think of more example where two or more parts of a single plant are used as a food. ऐसे प्लांट्स के बारे में सोचिए जिनके एक से ज़्यादा पार्ट जो हैं खाने के लिए यूज़ होते हैं, ठीक है। और ये टेबल डिस्कस कर लेते हैं अपन। ये टेबल है, इसमें food item with plant as the major source दे रखा है, जैसे कि ब्रिंजल करी, बैंगन की जो करी बनती है, तो उसके लिए इंग्रेडिएंट या सोर्स जो चाहिए वो क्या है, ब्रिंजल चाहिए जो कि एक फ्रूट होता है, ठीक है। चिली एज स्पाइस या एनी अदर चाहिए, वो भी एक प्रकार का फ्रूट है, ठीक है। ऑयल फ्रॉम ग्राउंड नट, जो ग्राउंड नट होते हैं मूंगफली वगैरह, उनके बीज से जो ऑयल निकाला जाता है, रिफाइंड जैसे जो बोला जाता है। मस्टर्ड ऑयल हुआ या सोयाबीन ऑयल हुआ या फिर एनी अदर प्लांट से जो ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है वो हुआ, वो जो है plant part which gives us the ingredient. तो ये जो है सीड पार्ट है, सीड वाला पार्ट है, तो ये वाला फ्रूट वाला पार्ट हो गया ब्रिंजल, चिली हो गया वो, वो भी फ्रूट वाला, और सीड जो है, हाँ सॉरी ऑयल जो है वो सीड वाले पार्ट से निकलता है, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं। Do not try to taste unknown plant around you to see if they are edible, some plants could be poisonous. तो जो भी अपन को, अ, एनवायरनमेंट में प्लांट्स के जो, अ, लीव्स वगैरह दिखती हैं या फिर कोई भी एडिबल पार्ट्स है वो नहीं खाना चाहिए, क्योंकि मैं नहीं पता वो पॉइजनस भी हो सकता है। So be careful about that, okay. अभी नेक्स्ट एक्टिविटी 4 देखते हैं। From all the food item you have listed in table 1.3, choose those item whose ingredient are obtained from plants. तो आपने 1.3 में, अ, टेबल डिस्कस किया अपन ने, जो भी 1.3 टेबल थी, तो choose those item whose ingredient are obtained from plant. तो ऐसे आइटम सेलेक्ट कीजिए जिनके, अ, इंग्रेडिएंट, इंग्रेडिएंट जो हैं वो प्लांट से प्राप्त किए गए हैं। Which part of a plant, जो कि पा-, अ, किस पार्ट से, प्लांट के किस पार्ट से जो है प्राप्त किए गए। तो ये ingredient are obtained from plant, plant से ऑब्टेन किए गए हैं। Which part of a plant, plant के किस पार्ट से प्राप्त किए गए। Identify these and list the food items and plant parts as shown in table 1.4। Okay, activity 5, take some dry seeds of moong और चना। मूंग और चना के सम ड्राई सीड्स लीजिए। Put a small quantity of seed in a container filled with water and leave this aside for a day. आपको करना क्या है कि मूंग वगैरह या फिर चने के जो है सूखे बीज लेने हैं और उनको एक कंटेनर में जिसमें पानी भरा हुआ है उसमें एक दिन के लिए उसमें पड़े हुए छोड़ देना है। Next day drain the water completely and leave the seeds in the vessel. अगले दिन क्या करना है कि पानी को पूरे को खिला देना है और जो कंटेनर है उसमें जो है सिर्फ बीज को, जो सीड्स जो है मूंग दाल या चना दाल के, उनको ही रहने देना है बस, ठीक है। Wrap them with a piece of wet cloth and set aside. इनको क्या करना है, गीले कपड़े से जो है, गीले कपड़े से इनको बाँध देना है और उनको एक साइड में रख देना है। तो फॉलोइंग डे पूरे दिन के लिए do you observe any changes in the seed, आपने सीड में कोई भी चेंजेस देखे? ओके, और small white structure may have grown out of the seeds. तो इसमें क्या है कि small white structure may have grown out of the seed, तो ये क्या है कि सफ़ेद जो है स्ट्रक्चर जो दे रखी है वो जो है ग्रोन करने लग जाएगी, ठीक है, बीज से, ये सफ़ेद structure. The seed have sprouted, seed जो है वो अंकुरित हो चुका है, फिगर 1.5 में दिखा रखा है, ठीक है। If not, wash the seed in water, drain the water and leave them aside for another day. अगर ये एक दिन में नहीं निकलना तो आपको यही सेम प्रोसेस जो है अगले दिन के लिए है, दोहरानी है। अगर वो एक दिन में नहीं स्प्राउट हुआ है तो, तो वो हो जाएगा, ठीक है। वो मूंग दाल का था, ये चने की दाल का है, ठीक है, जो निकल रहा है। और ये अगर कवर्ड विद वेट क्लॉथ आपको फिर से ढक देना है। The next day see if the seed have sprouted, तो आपको अगले दिन देखना है कि सीड जो है अंकुरित हुआ है या नहीं हुआ। After washing these sprouted seeds you can eat them. इनको धोने के बाद जो है आप इसे खा सकते हैं। They can also be boiled, आप इन्हें बॉइल्ड भी कर सकते हैं। Add some spices and get a tasty snack to eat. जैसे कि कॉमड़ी वगैरह जैसे बोला जाता है जनरल नॉर्मल लैंग्वेज में, अलग अलग जगह पर अलग अलग लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है। जैसे हमारे यहाँ रीजनल में से कॉमड़ी बोला जाता है, उसमें करना क्या होता है कि उसका अंकुरित जो चने या दाल होती है उसको क्या है कि उसको बॉइल्ड कर लेते हैं, उसके बाद उसको नमक, नमक मिर्ची और नींबू वगैरह मिला के और ईडेबल स्नैक हो जाता है, ठीक है। Do you know where honey comes from, क्या आपको पता है कि जो शहद है वो कहाँ से आता है और how it is produced, और ये कैसे बनता है। Have you seen a bee hive where so many bees keep buzzing about, क्या आपने मधुमक्खी के छत्ते को देखा है जहाँ पे बहुत सारी मच-, वो मधुमक्खियाँ जो है बजिंग करती रहती हैं, भिनभिनाती रहती हैं। बीज कलेक्ट नेक्टर, बीज जो है वो नेक्टर कलेक्ट करती हैं, जो मधुमक्खियाँ हैं नेक्टर कलेक्ट करती हैं, इसे स्वीट जूस बोला जाता है। फ्रॉम फ्लावर्स, फ्लावर, फ्लावर से, फूलों से। Convert it into honey and store it in their hive. तो इसे क्या है कि, अ, हनी में कन्वर्ट करती हैं नेक्टर को और स्टोर करती हैं देयर हाइव, उनके अपनी छतों में। Flowers and their nectars may be available only for a part of the year.
सो फूल और उनका जो नेक्टर जो होता है वो पूरी साल में कुछ टाइम के लिए अवेलेबल होता है, only for a part of the year, एक साल में कुछ टाइम के लिए ही अवेलेबल होता है। तो मधुमक्खियों को पूरे साल भर खाने के लिए चाहिए, तो जाहिर सी बात है कि वो नेक्टर को कलेक्ट करेंगे और अपने हाइव्स में रखेंगे, जिससे कि उन्हें वर्ष भर जो है खाने की कोई टेंशन ना रहे। भाई फ्लावर्स नहीं होंगे तो नेक्टर भी नहीं मिलेगा, नेक्टर नहीं मिलेगा तो वो उस टाइम क्या खाएंगे, तो इसलिए क्या करते हैं वो स्टोर करती है अपने हाइव्स में, ठीक है। तो bees store this nectar for their use all through the year, पूरी साल भर के लिए जो है उसे यूज के। When we find such a bee hive, जब हमें ये इस प्रकार का कोई छत्ता मिलता है, we collect the food stored by the bees as honey. Okay, so basically इसका मतलब है कि, अ, जब हमें कोई छत्ता दिखता है तो अपन क्या करते हैं, उसको कलेक्ट करते हैं, collect the food stored by the bees, क्योंकि जो, अ, मधुमक्खियों ने जो अपने लिए खाना कलेक्ट किया है हम उसे, अ, लेते हैं, ठीक है, एज ए हनी, मतलब हनी के रूप में उसे हनी बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, what do animal eat, do you have cattle और a pet that you take care of. क्या आपके पास कोई, अ, एनिमल वो पेट या कैटल है, मवेशी या फिर कोई पालतू पशु, अगर आप उसकी केयर करते हैं, जैसे कि डॉग हुआ, कैट हुआ, बफेलो हुआ, गॉट हुआ। You will then surely be aware of the food, तो आपको ज़रूर पता होगा कि वो क्या खाते हैं, कब खाते हैं, कैसे, क्या जो भी है ना, the animal eat. What about other animals, other animals के बारे में क्या है। Have you ever observed what a squirrel, क्या आपने कभी स्क्वायरल को ऑब्जर्व किया है, गिलहरी को ऑब्जर्व किया? देखो ये गिलहरी क्या खाती है, पिजन को ऑब्जर्व किया है, लिजार्ड को ऑब्जर्व किया है, और स्मॉल इंसेक्ट, छोटे इंसेक्ट को ऑब्जर्व किया है, may be eating as their food. Okay, कि वो क्या खाते हैं, ठीक है। Several animals are listed in table 1.5. For some of them, the type of food they, जैसे कि दिखा रखा बफेलो का ग्रास खाती है, ऑयल केक खाती है, खल जैसे बोला जाता है खल, है ना, हाय ग्रीन्स हो गया, ठीक है। गेट की, कैट की बात की जाए तो स्मॉल एनिमल्स हैं, स्मॉल एनिमल्स को खाती है, जैसे चूहे वगैरह को खा लिया, है ना। ये बर्ड्स को खाती हैं, ये दूध पी जाती हैं। कई बार आपने कैसा सुना भी होगा या फिर कभी आपके साथ भी हुआ होगा घर में कि किचन में घुस गई, दूध को पी गई, दूध फैला गई, ठीक है। इस प्रकार से ये अदर एनिमल्स हैं। रैट हो गया, लायन हो गया, टाइगर हो गया, क्योंकि ये तो जो है नॉन वेजिटेरियंस होते हैं ये, ठीक है। लॉयन हो गया, टाइगर हो गया, स्पाइडर हो गई, छोटे छोटे कीड़ों को पकड़ के खाती है। हाउस लिजार्ड है, ये भी कीड़े वगैरह को, काउ ग्रास खाती है, ह्यूमन बीइंग सब कुछ खा जाते हैं ये तो, इनका तो कुछ कहना ही नहीं है, है ना। बटरफ्लाई हो गई, नेक्टर वगैरह को रस वगैरह चूसती है ये, है ना। क्रो हो गया, काउ, ये स्कैवेंजर टाइप के यूज़ में आते हैं जो क्रोज होते हैं, क्रोज, है ना, ठीक है। और अदर्स एनिमल्स हो गए, ठीक है।
ये क्या दे रखा है, several animals food they eat is also given. हाँ, ये दिखा रखा है कि एक पॉइंट पाँच टेबल है for some of them the type of food they eat is also given. कुछ का दे रखा है, कुछ का हमने बता ही दिया, ठीक है। Fill in the blank in the table, ठीक है, वो कंप्लीट कर देनी, ये बच्चों के लिए है। Activity 7, have a look again at table 1.5 and group the animal entered here as follows. Place animal which eat only plant और प्लांट प्रोडक्शन ग्रुप 1। आपको क्या कि, आ, ऐसे एनिमल्स को, आ, कर लेना है अलग से जो कि प्लांट या प्लांट के प्रोड्यूसर्स को ही खाते हैं, ठीक है। और दीज आर कॉल्ड हर्बीवोरस, ठीक है, तो उन्हें शाकाहारी बोला जाता है, जैसे गाय भैंस वगैरह, ठीक है, herbivorous. These are some animals which eat other animals, कुछ ऐसे होते हैं जो अदर एनिमल्स को खाते हैं, उन्हें कार्निवोरस बोला जाता है, ठीक है, जैसे कि बिल्ली हो गई, चूहा खा रही है, ठीक है, तो इस तरीके से ये कार्निवोरस बोला जाएगा। Do you find some animals which eat both plant and animals, place them in group 3, जैसे ऑमनीवोरस बोला जाता है, सर्वाहारी, जैसे कि ह्यूमन हुआ, ह्यूमन जो ग्रास भी खा लेगा, ह्यूमन जो हुआ जो नॉन वेज भी खा लेगा, लेकिन लॉयन जो है वो तो ओनली, अ, मीट ही मीट खाता है, मांस ही मांस। टाइगर वो ओनली मांस खाता है, तो ये कार्निवोरस में आते हैं। Prepare table as in table 1.6 and enter these separately in the 3 column as shown, ठीक है, इस तरीके से इन्हें कर लेना है। जैसे कि आपने देखा ये काऊ हो गए, ये लॉयन हो गया, डॉग हो गया, या फिर ह्यूमन बीइंग हो गया, ओमनिवोरस ह्यूमन बीइंग सब कुछ खा लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से टेबल आपको बना लेनी है। और ये कहाँ से स्टार्ट हुआ, एज शोन, ठीक है। Food, we need to find way by which more food can be produced in the country. अरे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, हाँ ये रहे। We know that there are many amongst us who do not get sufficient, हम में से ही कई हैं जो कि सफिशिएंट फूड नहीं प्राप्त कर पाते हैं डेली के लिए। We need to find way by which more food can be product produces in the country. हमें फाइंड करना है कि किस प्रकार से हम जो है ज़्यादा फूड, अ, अ, प्रोड्यूस कर सकते हैं। That will not be enough, we will need to find ways to ensure that this food is made easily available to each one of us. जैसे क्या है कि हमें, अ, इस प्रकार से जो है फूड को प्रोड्यूस करना है, इतना प्रोड्यूस करना है कि ईजिली जो है सबके लिए, अ, फूड जो है ईजिली मिल सके। तो कीवर्ड्स इसके क्या है, इंग्रेडिएंट हो गया, एडिबल, नेक्टर। इंग्रेडिएंट क्या है कि कोई भी जो चीज़ बनी उसके पार्ट्स क्या है, एडिबल खाने योग्य हो गया, नेक्टर क्या हो गया, फूल से जो रस निकलता है, स्प्राउटेड सीड्स ये मूंग या फिर चने की जो है अंकुरित दाल, हर्बीवोरस, हर्बीवोरस जो हो गया, हाँ, जो शाकाहारी होते हैं, जो सिर्फ घास घास खाते हैं, ठीक है, हर्बीवोरस। कार्निवोरस क्या हो गया, कार्निवोरस उनको बोला जाता है जैसे कि मांसाहारी जो होते हैं, लॉयन हो गया, टाइगर हो गया, ठीक है। ओमनीवोरस जिसमें डॉग हो गया, ह्यूमन बीइंग हो गया, एवरीथिंग दे ईट, ओके।
और सबनी की बात करें, there is a lot of variation in the food eaten in different region of India. तो देश के अलग अलग भागों में जो है कई सारी वैरायटीज है खाने की। नॉर्थ ईस्ट का अलग खाना है, साउथ का अलग खाना है, ओके, नॉर्थ का अलग है। The main source of our food are plant and animals. तो हमारे जो मेन सोर्स हैं वो क्या है, प्लांट्स और एनिमल्स ही हैं। Animals which eat only plants are called herbivorous. Animal which eat only animals are called carnivorous. Animal which eat both plant as well as other animals are called omnivorous. Okay, herbivorous शाकाहारी, कार्निवोरस मांसाहारी और ओमनिवोरस सर्वाहारी। Okay, so thank you.